हेलो दोस्तों, the last lesson is your first chapter twelfth is flamingo का फर्स्ट चैप्टर है, आपके लिटरेचर सेक्शन के 40 मार्क्स का पहला चैप्टर है, तो उसको उतना ही रिस्पेक्ट से देखना जितना लास्ट लेसन को भी देखोगे आप। तो इस चैप्टर का लिटरली नाम the last lesson क्यों रखा गया उसको समझने से पहले ऑथर का नाम याद रखना। The name of the author is Alphonse Daudet. तो इन्होंने लिखी है स्टोरी, उस रियल स्टोरी की बात हो रही है क्योंकि आप अबाउट द ऑथर पढ़ेंगे तो समझ में आएगा। रियल स्टोरी है फ्रैंको प्रशियन वॉर के टाइम्स में 1870s के आसपास, जब टाइटल ऑफ द स्टोरी कह रहा है the last lesson, पर एक्चुअली टाइटल का एक्चुअल मतलब है ये द लास्ट फ्रेंच लेसन है। तो फ्रेंच के, फ्रांस के दो डिस्ट्रिक्ट्स एल्सेस और लॉरेन पास हो जाते हैं प्रशियन आर्मी के हैंड्स में। उस समय प्रशिया जर्मनी का ही एक बड़ा रूप मान लीजिए, यूरोप का पार्ट था, और जो कि जर्मनी कैपिटल थी बर्लिन, वही प्रशिया की भी कैपिटल थी। तो वहां से आया था ऑर्डर आप प्लीज यहां पर आप फ्रेंच बंद कर दीजिए और जर्मन सिखाना शुरू करिए। तो this was the whole idea. Basics में आपको एक चीज और याद रखनी कि the theme of this chapter is none other than linguistic chauvinism. What do you understand by linguistic chauvinism? इसको आपको हर आंसर में यूज करना है अगर आप लोग इस चैप्टर के आंसर्स को डील कर रहे हैं। It sounds better, short hacks all the way, big marks. तो लिंग्विस्टिक शाविनिज्म मतलब लैंग्वेज का एक combination. It is carrying the language pride too far that it can convert to linguistic jingoism and chauvinism kind of things. So if you don't understand chauvinism, you can simply say dictatorship in the name of language. आज आप कोई कंट्री दूसरी कंट्री में जीतती है और टेरिटरी हथियाती है, तो उस टेरिटरी से उस लैंग्वेज के कल्चर को हटाना और एक नई लैंग्वेज को इम्पोज करने की स्टोरी है, right. The characters are Franz and M Hamel. Franz के इंट्रोडक्शन में सिर्फ इतना याद रखिए, it's he is a school student और स्कूल गोअर भी लिख सकते हो। और इस इंट्रोडक्शन के साथ इसकी तीन एट्रीब्यूट्स भी याद रखिए जो आपको काम आएंगे। Franz is a very, can we say, procrastinator kind of guy, delays till tomorrow, आज करे सो काल कर, काल करे सो बरसों, ये फिलोसफी है इसकी। इसीलिए आज सुबह फाइन मॉर्निंग में जब उठता भी है तो सोचता है आज स्कूल बंक मारते हैं। That was the first story line of this pass, this whole chapter. ये मॉर्निंग बहुत शानदार थी, प्रशियन आर्मी ड्रिलिंग कर रही थी इधर से उधर, और उस प्रशियन आर्मी के साथ चर्पिंग ऑफ बर्ड्स भी मिल रहा है, द स्काई इज क्लियर, मौसम बहुत सही है, बंकिंग आउटिंग पे जा सकते हैं। लेकिन he had the strength to resist, last line में आता है where he wanted to go, चलो कोई बात नहीं, इतना मौसम अच्छा है, मौसम इज ऑसम के बावजूद I will go to school. तो एक बार के लिए प्रोक्रेस्टिनेटर वाला फीलिंग इसमें आएगा जरूर, पर फ्रेंड्स उसके साथ साथ सेंसिटिव भी है। सिचुएशन जो भी बन रही है, पुअर मैन पुअर मैन बार बार एम हैमल को बुलाकर कितना बुरा लग रहा होगा उसको, ये बोलकर फ्रेंड्स अपनी सेंसिटिविटी समझा रहा है। और इसी के साथ जब आप मटेरियल पढ़ेंगे तो उसमें और डिटेल मैंने समझा रखा है कि फ्रेंड्स एक प्रोक्रेस्टिनेटर और सेंसिटिव नेचर के साथ साथ रिग्रेटफुल नेचर भी दिखा रहा है यहाँ पे। He is quite.
repentful, regretful towards bunking his past classes of France. तो आज उसको ये सारी पास्ट क्लासेस बंक करने का बहुत पेन है। So is guilty and regretful at the same time, is a procrastinator and also he is quite sensitive towards the surroundings. Let's talk about M Hamel. इसके कैरेक्टरिस्टिक्स में इंट्रोडक्शन में आप लिख सकते हैं अगर बायो स्केच आता है तो, कि M Hamel is a French teacher with 40 years of service into the district of Alsace, France. ठीक है, तो ये एम हैमल का इंट्रोडक्शन हो सकता है। एम हैमल किस तरीके के एट्रीब्यूट्स को प्रोसेस करते हैं, तीन, अ, वर्ड्स में बता देते हैं, याद रखना। M Hamel is a very strict but at the same time very sincere French teacher. Strict disciplinarian है क्योंकि उनको क्रैंकी बुलाते थे मिस्टर एम हैमल को, फ्रेंड्स बुलाते थे क्रैंकी नेचर का, तो वो स्ट्रिक्ट नेचर के थे, डिसिप्लिनेरियन थे इसलिए। He was also a sincere teacher क्योंकि उनकी सारी स्टोरी में आउटपुट जो निकला है वो ये है कि वो बहुत कम बोलकर बहुत अच्छे से अपनी चीज़ों को पोर्ट्रे करके समझा देते थे, ज़्यादा कुछ गॉसिप मॉन्गरिंग वाले नहीं है। द थर्ड पार्ट इज वो सिंसियर स्ट्रिक्ट होने के साथ साथ एक बहुत अच्छे पैट्रियोटिक भी हैं। तो उनका पैट्रियोटिज्म दिखता है जब वो अपने फ्रांस को छोड़कर किसी और देश में बसने जा रहे हैं तो क्या दुख से वो गुजर रहे हैं, उनका चेहरा किस तरीके से ऑब्जर्विंग कैरेक्टर्स में फ्रांस के थ्रू दिखाया है हमने। ये सब दिखा सकते हो कि M Hamel was a hundred percent a patriotic teacher of his country. Can we carry on? Let's talk about story line. Story line में मैंने आपके लिए चार ऐसे पॉइंट्स डाले हैं जिससे ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चंस आप कवर कर सकते हो ऑफ द होल स्टोरी। हाँ, apart from extract base lines are there, कुछ लाइंस हैं जो एक्सट्रैक्ट बेस हैं उसको हम लोग एंड में डिस्कस करेंगे, while star lines will be discussing. तो उन लाइंस पर बाद में आते हैं, पहले स्टोरी लाइन शॉर्ट में समझते हैं। आपको पूरा चैप्टर कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है। अगर इसके लिए आपने मेरे इस लिंक पर जो मैंने लिंक बताया था उस पर ये मटेरियल देख लिया होता तो काफ़ी है। तो इस मटेरियल को देखने से पहले इन चार चीज़ों के बारे में ओरली समझिए, तो डिटेल में मैंने यहाँ लिखा हुआ है। The first thing is it was a fine morning. So जाने की इच्छा नहीं थी school. There were chirping of birds, there was a clear sky, there was Prussian army drilling, and it was all better than the rule of participles. जो रूल ऑफ पार्टिसिपल्स पर वाइवा होने वाला है आज क्लास में, उन सबसे बेटर था। और उस फाइन मॉर्निंग की इसकी प्लीजिंग कैरेक्टर्स को भी रेजिस्ट करते हुए आई समहाउ रश टू स्कूल कहता है फ्रेंड्स। तो that's the story line of number one. What's number two? कि स्कूल में कुछ चेंजेस नोटिस करने को मिलते हैं। ये चेंजेस ही आपके सबसे बड़े क्वेश्चन बन जाते हैं। What was the unusual thing? Question number one आपकी एनसीईआरटी का भी इसी पे है। तो unusual things not only in the school but also on the way of school. Will start with जब फ्रेंड्स अपनी स्कूल जा रहा है, he notices some unusual crowd at the bulletin board. Although वहां पे बहुत बार क्राउड रही है, पर आज कौन सा मैटर हो सकता है, दिस वाज द प्रॉब्लम। एक unusual crowd is point number one.
Point number two can also be changes in the school के अंदर वहां पर एक संडे मॉर्निंग की तरह साइलेंस छाया हुआ है। Mostly there is an hustle bustle, और वो हसल बसल, वो नॉइज जो रेगुलर रूटीन में होती है वो आज नहीं थी, was missing and converted into just a silence of silence like Sunday morning. यही लिखा है मैंने आपके नोट्स में। पॉइंट नंबर थ्री, अगर वहां पर अंदर एंटर होने के बाद फ्रेंड्स देख रहा है कि आज तो मार पड़ने वाली, बहुत लेट हो गए हैं because of all the procrastination that he did in the morning, तो एम हैमल तो आज डांट मारेंगे, पर एम हैमल का एक surprising polite nature that we were beginning without you, please have a seat. तो this sentence itself makes clear कि आज एम हैमल सुनाने के नहीं पढ़ाने के मूड में है। वो बैठ गए और फर्स्ट मैंने आपको बताया अनयूजुअल क्राउड, सेकंड मैंने आपको बताया वहां पर सरप्राइजिंग पोलाइटनेस दिख रही है और संडे मॉर्निंग का silence. But the most surprising element जो हम बुक पढ़ते वक्त भी अंडरलाइन करेंगे वो है old villagers sitting at the back of the back benches where mostly it was no one there. वो एम्प्टी बेंचेस पर आज विलेजर्स बैठे हैं, तो उन विलेजर्स के बारे में इसने लिखा है, कुछ मेयर है, कोई बेसिकली अगर आप वन वर्ड में लिखना चाहें तो विलेज ऑफिशियल्स हैं। अब विलेज ऑफिशियल्स में ओल्ड हॉजर हैं, hosier is mostly the primary school वाले हेडमास्टर जो होते हैं स्कूल में, वो ओल्ड हॉजर के साथ साथ आपके साथ वहाँ पर आ, कुछ मेयर है, कोई पुलिसमैन भी बैठे हैं और अलग अलग लोग एक ट्रिब्यूट, एक रिस्पेक्ट के तौर पर एक ट्रिब्यूट दे रहे हैं for his forty years of committed service for M Hamel. तो उनके ट्रिब्यूट में वो लोग पीछे बैठे हैं। This was also surprising. And last but not the least, जब उसने सब कुछ नोटिस कर लिया, the last thing that he notice was वहाँ पे ड्रेस भी है उनका, ग्रीन कोट। शायद ये उससे पहले ही हो गया है, विलेजर्स के पहले रियलाइज करने से पहले, बट ये भी एक पॉइंट है कि उनकी इंपॉर्टेंट ड्रेस है आज, जो कि मोस्टली वो ओकेजन पे पहनते हैं एम हैमल, आज उन्होंने वो ओकेजनल स्पेशल ड्रेस पहन रखी है with a frilled shirt, with embroidered silk hat and also his green coat. तो ये इंपॉर्टेंट चीजें थी जो चेंजेस इन द स्कूल में आई। What were the changes in Franz? The most important question. I can vouch for it कि ये क्वेश्चन अगर आ रहा है चैप्टर में से तो ये जरूर आ सकता है। तो what is, what are the changes in Franz? All of you please understand, Franz एक सेंसिटिव स्टूडेंट है, लेकिन उसके अंदर चेंजेस भी उसी वल्नरेबिलिटी के साथ आए, जैसे वो पहले बहुत नॉर्मली खुश मिजाज होकर आने की कोशिश कर रहा था, मॉर्निंग अच्छी थी, पर वो अनयूजुअल चेंजेस होते होते उसके मन में भी कुछ डाउट्स आने लग गए। तो चेंजेस इन फ्रांज को अगर आप नोटिस करें तो मैंने नोट्स में आपको बहुत अच्छे से मेंशन करवाया है कि एक तो he was shocked at the first order of Berlin, he was totally shocked. तो मैंने आपके नोट्स में लिखा है he was shocked. Thunder clap, what a thunder clap those words for me, ये लाइन थी जिससे उसका शॉकिंग नेचर दिखता है। He was filled with full regret and guilt because he had missed his past lesson. Today he was missing it. क्यों किया मैंने? Full of regret and guilt, ये आप बोल सकते हो। तो चेंजेस इन फ्रांस में एक तो shocked at learning that this is the last French lesson, and second filled with regret. The third one can be burden of books, जो कि कुछ देर पहले उसके लिए बुक्स एक बर्डन थी, वो ओल्ड फ्रेंड्स बन गए। Now he is loving his books and change from burden of hatred to love of those books. Reverence for Mr. M. Hamel increases multifolds and increased multifolds के साथ आप एक लाइन और जोड़ सकते हैं कि reverence for not only M. Hamel but also for mother tongue of French language increased multifolds. और जो हेट्रेड हुआ करती थी एम हैमल के लिए, आज वो हेट्रेड कन्वर्ट हो गई है सिंपथी में। बार बार जब वो कहता है पुअर मैन पुअर मैन, कितना बुरा लग रहा है इसको देखना। तो this was all about it कि एम हैमल के अंदर जो चेंजेस आए थे वो इतने ज़रूरी नहीं है, लेकिन फ्रेंड्स के अंदर जो चेंजेस आए हैं वो बहुत ज़रूरी है। एम हैमल तो बहुत इमोशनल, नॉस्टैल्जिक और और पैथेटिकली मिजरेबल कंडीशन में इधर उधर देख रहा है कि भगवान मैं इसको वापस कैसे लेके जाऊं अपने साथ। फोर्टी इयर्स तक उसने अपने गार्डन को, अपने ट्रीज को वहाँ पे संवारा है, सजाया है, but today he is not able to bring all of these all of them together. कितना दिल दुख रहा होगा उसका जब ऊपर उस छत पर उसकी सिस्टर, एम एम एल की सिस्टर बैक पैक कर रही है and they have to leave tomorrow, क्योंकि न, कल तो नया जर्मन टीचर आने वाला है। तो this is all about going about M Hamel's emotions, पर फ्रांस के इमोशंस में चेंजेस हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फ्रांस शॉक्ड है, full of regret and guilt है, हेट्रेड कन्वर्टेड इनटू लव है, not only from not only for M Hamel but also for the French language today, the mother tongue के लिए जो प्यार है वो उमड़ रहा है। एंड फाइनली बुक्स भी आज उसकी ओल्ड फ्रेंड्स बन गई है। तो ये सारे याद रखना, that's the important question. तो सीक्वेंस क्या था the last lesson का? The last lesson actually overall story में अगर डेटा पे बात की जाए, it is a data based question, ये फीलिंग बेस्ड नहीं है, इसमें एक्सप्लेनेशन ज़्यादा कुछ भी नहीं है। कि the last lesson का सीक्वेंस क्या रहा, तो सीक्वेंस बहुत सिंपल सा है। रूल ऑफ पार्टिसिपल से शुरू हुए थे वाइवा के अंदर, नहीं बोल पाए हमारे फ्रेंच, हमारे फ्रेंड्स भाई साहब, कितना सिमिलर है ना फ्रेंच और फ्रेंड्स, जल्दी कनेक्ट होगा, ठीक है। तो रूल ऑफ पार्टिसिपल्स पर जब हमारे फ्रेंड्स नहीं बोल पाए तो लेक्चर शुरू होता है एम हैमल का, और वही लेसन का बहुत बड़ा पार्ट है। उस लेक्चर में वो मेंशन करते हैं कि सिर्फ तुम्हारी गलती नहीं है, गलती हम सबकी है। We all have a great deal to reproach ourselves with, this is the line. हम सबकी गलती है कि हम सबको वापस सोचना चाहिए कि हम अकेले मिस्टेक पे नहीं थे, पूरी सोसाइटी मिस्टेक पे थी। It is a problem of whole the Alsace that it delays till tomorrow. पूरा एल्सेस डिस्ट्रिक्ट की ये प्रॉब्लम है कि वो कल पे बात टालते रहते हैं, और आज देखिए, आज जब बाहर वाले लोग आएंगे and they will say that you don't know your own tongue, then how do you pretend to be French man? आप फ्रेंचमैन हो ही कैसे जब आपको फ्रेंच ही नहीं आती, तो फिर वो तुम्हारी खिल्ली उड़ाएंगे और तुम देखते रह जाओगे। तो this is all about sequence of the the last lesson कि सबसे पहले तो रूल ऑफ पार्टिसिपल्स पर वाइवा चल रहा है, लेकिन एकदम से वो लेक्चर शुरू हो गया क्योंकि वो सुना नहीं पाए हमारे फ्रेंड्स, तो खड़े खड़े बस uh, सोचते रह गए कि why am I that terrible to it.
फाइनली लेक्चर की स्टार्टिंग तो हो गई है कि हम सब की गलती है, फ्रेंड्स की गलती है, पर उसके अलावा एम हैमल खुद बोलता है कि मेरी भी गलती है, आपके पेरेंट्स की गलती है जिन्होंने आपको काम पे भेजा विदाउट स्टडीज, आपकी पूरी सोसाइटी की गलती है, पूरे एल्सेस की गलती है। अब इसके बाद लेक्चर खत्म होते ही ही converts into a good mood and then lecture prospects to French language, कितनी ब्यूटीफुल चीज। तो उसके तीन पॉइंट्स याद रखना जो मैंने आपके नोट्स में मेंशन करे हैं, जो आपको वहाँ पे tiny U R L dot com P C twelfth English पर मिल जाएंगे, है ना। मैंने लिंक आपको ऑलरेडी बता दिया है। तो मैंने आपको एक और चीज़ लिखी है कि एम हैमल फ्रेंच लैंग्वेज के बारे में फीचर्स भी बताते हैं कि वो ब्यूटीफुल है, क्लियरेस्ट है और मोस्ट लॉजिकल लैंग्वेज है, है ना। इस लैंग्वेज का कोई हिसाब नहीं इन द होल वर्ल्ड। उसके बाद वो बोलते हैं जब तुम मदर टंग ही नहीं जानते होंगे ना, तो मदर टंग के बिना तुम्हारे, अ, फ्रीडम के जो की होगी वो तुमको कभी नहीं मिलने वाली। तो you can not be enslaved unless you have a key to your prison. That's what makes the biggest impact of the line. कि उस पर क्वेश्चन आएगा तो you will write down that yes, mother tongue is the key to one's prison if you are enslaved, because that brings a cultural identity in you, brings the unity in you, and you can be no more enslaved separately. You will be united and you will be fight back. You will be fighting back. Next, writing lesson हुआ। उसके बाद ये सब लेक्चर कंप्लीट हुआ उनका कि फ्रेंच लेसन कितना, फ्रेंच लैंग्वेज कितनी अच्छी है, हमारी मदर टंग कितनी ज़रूरी है, इसकी सिग्निफिकेंस बताया उन्होंने। एंड फाइनली उसके बाद शुरू होता है एक राइटिंग लेसन, जिसमें उन्होंने लिखने के लिए बुक्स दी। पार्टिसिपल लेसन के बाद पूरा लेक्चर खत्म होने के बाद राइटिंग लेसन फाइनली शुरू हो रहा है। बुक्स दी है लिखने के लिए, कर्सिव हैंड राइटिंग की जो बुक्स आती है हमारी, और उसके ऊपर ही ऊपर लिखा हुआ है France France Alsace, F A F A. ऐसा लग रहा था जैसे वो फ्रांस के कलरफुल फ्लैग्स हों ऑल ओवर द रूम। और इसीलिए जब वो सब कर रहे थे तो nobody paid attention to the beetles. Mostly beetle से लोग डर जाते हैं, उड़ने वाले छोटे छोटे से कीड़े होते हैं आपके आसपास, पर उसे डरे नहीं, चुपचाप आज अटेंटिवली वो काम कर रहे थे। That was the tribute of every student in the class. Next, writing lesson के बाद उनका एक हिस्ट्री लेसन हुआ है, और उस हिस्ट्री लेसन के बाद ये ग्रामर लेसन, राइटिंग लेसन और हिस्ट्री लेसन के बारे में ज़्यादा डिस्क्रिप्शन नहीं है, बस इतना लिखा हुआ है there was a lesson in grammar, lesson in writing and lesson in history. और हिस्ट्री लेसन खत्म होने के बाद किड्स ने, ये लास्ट सेकंड पार्ट पे आ रहे हैं हम लोग लेसन सीक्वेंस के, किड्स ने अपनी पोयम बोली। अब बाबे बी नाम जरूर लिखा हुआ है, it was just a rhythmic poem जो कि हमारे ओल्ड हॉजर भी कंपेयर कर रहे हैं अपनी प्राइमर लेकर। Primer is a preliminary class वाला A for apple B for boy वाला बुक होता है, जिसमें twinkle twinkle little star type poems भी मिलती है। तो फ्रेंच प्राइमर है, उसको पढ़कर वो वर्ड्स मैच कर रहे हैं बच्चों के साथ ओल्ड हॉजर, पर मैच हो नहीं रहे। तो उनकी फनी वॉइस पर एक लाइन आती है, we all wanted to laugh and cry. और ये लाइन आपको दिखा रही है कि ये सब लोग हंसना भी चाहते थे और ये सब लोग रोना भी चाहते थे। हंसना चाहते थे उनकी फनी वॉइस पर, पर रोना चाहते थे इस पैथेटिक सिचुएशन पर, that it is just the last French lesson and we barely knew how to speak.
Now the kids have done with their poem. एकदम से घड़ी की बारह बजती है, clock struck 12 and that's the end of the lecture. M Hamel अपनी पूरा जोर लगाकर, because out of his emotion is now, now ready to break down in the class, तो he simply writes in the biggest letter possible, Vive la France. और बस इस Vive la France पर ही वो पूरा लेसन खत्म हो जाता है। Exactly like this. If I want to enact it, my goodness, Vive la France, exactly ऐसे ही वो लिखते हैं। इसका एक्चुअली मतलब होता है इंग्लिश में long live France, the patriotism he carries. और इस लॉन्ग लिव फ्रांस के साथ एम हैमल इमोशनल होकर अपना सर रख लेते हैं सर बोर्ड पर और बोल देते हैं the class is dismissed, you may go home. Now this is the end of the lesson. I hope आपको स्टोरी लाइन समझ में आई होगी, पर स्टोरी लाइन के साथ साथ अब बचते हैं कुछ extra important factors, that is star mark कर लेते हैं उन लाइंस को जो कि चैप्टर के अंदर से आपको पता जरूर होनी चाहिए, उनके आसपास टेक्स्ट में उनके आंसर्स आपको मिल जाएंगे। ऑल्दो स्टोरी लाइन मैंने जो भी समझाया है आज वो सब उनकी एक्सप्लेनेशन के साथ ही गया है, पर फिर भी टेक्स्ट में वो कौन-कौन सी लाइन्स है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो this is the star line that we can take forward. The last lesson chapter है आपका एनसीईआरटी बुक का, इसमें से आप प्लीज चेक करिए। The last lesson is set in the days of Franco Prussian war, ये है सबसे इंपॉर्टेंट लाइन स्टार्टिंग में, आपको वर्ड याद रखना है फ्रैंको प्रुशियन वॉर, राइट। इससे काफी कुछ आपको आइडिया लग जाएगा कि ये कौन से टाइम्स में लिखी गई है। I hope the font is clear and if not, I hope it's now clear and much legible. I hope it is legible now. Yep. तो फ्रैंको प्रुशियन वॉर में लिखी गई है। उसके बाद में लिखा हुआ है सबसे इंपॉर्टेंट, और वो है, चेक करिए कि यहाँ पर लिखा हुआ आता है there was a crowd in the front of the bulletin board. तो this was the first sign जब फ्रेंड्स का मूड चेंज होता है, उसको लगता है अरे यार कुछ अनयूजुअल हुआ है, क्राउड आज क्यों खड़ी है, what can be the matter now, this is already written here, what can be the matter now, right. Next, there was a crowd, unusual crowd के बाद डोंट गो सो फास्ट कहते हैं, वहां पर खड़े हुए एक, अ, भाई साहब ब्लैक स्मिथ वॉचर सब भीड़ लगा के जब खड़े थे तो उनके अप्रेंटिस ने रीडिंग करते हुए बुलेटिन बोला, अरे बेटा इतना जल्दी भाग के मत जाओ, तुम आराम से पहुंच जाओगे। Now friends on the other end is thinking कि मैं तो आज लेट हूँ, जल्दी कैसे पहुंच जाऊंगा, क्या ये मजाक कर रहे हैं? But no, he was not joking, actually was saying आज लास्ट फ्रेंच लेसन है, तुमको वैसे भी जब भी जाओगे एंट्री मिल जाएगी। So that's why I wanted to say don't go so fast. So this was second unusual thing that he noticed. एक और लाइन है जो आपको अंडरलाइन कर लेनी चाहिए इस चैप्टर में और उसको समझना चाहिए कि वो कहना क्या चाह रहा है, and that line should be this one, the village people sitting quietly like ourselves, है ना। आई होप आपको ये लाइन दिख रही होगी।
ये विलेज पीपल का नाम बहुत जरूरी है क्योंकि अगर इनका नाम याद रहा तो काफी सारा काम हो जाएगा आपका, एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस में आ सकता है। कि विलेज पीपल सिटिंग क्वाइटली में कौन-कौन थे? ओल्ड हॉजर थे जो पीछे बैठे थे आज सरप्राइजिंगली, उनकी थ्री कॉर्नर हेड के साथ, फॉर्मर मेयर थे, फॉर्मर पोस्ट मास्टर थे और सेवरल अदर्स भी थे, पुलिसमैन नहीं पोस्ट मास्टर थे, right. Let me correct my words. And इसके बाद ये रही वो लाइन जिससे उसका शॉकिंग नेचर पता लगता है कि व्हाट वाज द रियलाइजेशन। जब ऑर्डर फ्रॉम बर्लिन सुना तो फ्रेंच ने अपने सेंसिटिविटी के साथ क्या सिखाया आपको कि what a thunder clap those words for me. वो वर्ड्स उसके लिए कितने बड़े थंडर क्लैप मतलब शॉकिंग नेचर के थे। उसके बाद देखिए ये एक और लाइन है जो आपको अंडरलाइन कर लेनी चाहिए, जो कि समझने में अगर कोई दिक्कत आए तो आप ऑप्शंस पे भी लिख सकते हैं, फाइन। इसके बाद देखिए ये रही वो line, we have all a great deal to reproach ourselves with. हम सबको अपने आप को रिप्रोच करना है, डांटना है, फटकार लगानी कि हम लोगों ने क्या किया इतने लाइफ में, पूरी लाइफ निकल गई और फ्रेंच ढंग से बोलनी तक नहीं सीखी। We all have a great deal to reproach ourselves with. हम सबको एक दूसरे को इंट्रोस्पेक्ट और डांट लगाकर सोचना चाहिए कि हम लोगों ने क्या सिर्फ एक दूसरे को ब्लेम ही किया है या एक्चुअली कुछ काम भी किया है। So this is a line for the call of introspection that it's not only Franz's mistake पर सबकी मिस्टेक है, parents, society, Alsace and even M Hamel the teacher, उसकी मिस्टेक है कि वो फिशर मैन बन जाता था, फिशिंग करने के लिए बहुत बार क्लास ऑफ कर देता था, आपको बच्चों को पानी डालने के लिए पौधों में भेज देता था। Now, when he was sending the students to, to pour water in the garden of his home, was he not making injustice to them? Yes. So this was all the character we needed, and let's proceed. Yes. Hmm. इसके बाद एक लाइन आई थी, I hope it is visible. The line is talk of the French language. Now this was the ongoing lecture, उसी के अंदर से फ्रेंच लैंग्वेज निकली है, मूड चेंज हुआ है हमारे एम एम एल का। वो he was sad and now is bit explorative and happy in talking about French language कि how beautiful, clear, clear most and logical language it is, है ना। तो ये है वो लैंग्वेज के बारे में idea. And then what is the next part is वो की टू द प्रिजन वाली लाइन, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन। इस लाइन का भी मीनिंग अगर आप याद रखेंगे तो काफी फायदा मिलेगा। देखना अभी पीछे वाले क्वेश्चंस में, स्टार क्वेश्चंस में भी इसका क्वेश्चन है, राइट। तो when people are enslaved, they as long as they hold fast to their language, it is as if they have a key to their prison. So they, in short words, people cannot be enslaved if they have the key to their prison, that is their mother tongue, their language, their own identity, right? So this is one more star mark line. जैसे जैसे पूछे जाए वैसे वैसे बताते जाइए।
Now one more line, will they make them sing in German even the pigeons? बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है जो कि स्टोरी लाइन में हम कवर नहीं कर पाए, पर्टिकुलर लाइन है कि पीजन्स को भी क्या आप जर्मन बोलनी पड़ेगी। Now this is a taunting remark by Franz to understate the criticality of the situation where all the people were imposed German by force, and he wanted to range, to extrapolate, he wanted to extrapolate the intensity of that situation even to the non-human elements over there. कि क्या अब उनको भी जर्मन में ही गाना पड़ेगा? Now this is a taunting remark from his side, and you can also say it's a sarcasm, it's a sarcastic remark from Franz into his mind that will this imposition of German could be extrapolated or ranged to those non-human, non-human elements as well. Just a sarcasm, nothing else, right? सच में कौन कोई पीजन से नहीं गवा रहा है वो जर्मन में गाने, साउंड्स हॉरिबल, राइट? उसके बाद ये रहा आपका सबसे इंपॉर्टेंट लाइन खत्म होने के बाद ये कि we all wanted to laugh and cry, हम सब रोना भी चाहते थे और हंसना भी चाहते थे, राइट? तो आपको मैंने ऑलरेडी समझा दिया है, वो रोना चाहते थे because it was a last French lesson and they all were full of regret and guilt of missing the classes, and they wanted to laugh because old Hauser's voice was so funny while he was matching to the kids. Now, एक लाइन और बच रही है, I never saw him look so tall. आज से पहले कभी मैंने उनको इतना लंबा, इतना टॉल नहीं देखा। इसका मतलब समझ रहे हो students, it's not the physical height that he has grown, it's actually the reverence, the dignified commitment of his service that today he is reputed like never before. आज से पहले कभी उनकी इतनी रिस्पेक्ट नहीं हुई थी, not only in the eyes of friends but also in the eyes of all the other villagers. तो आज वो इतने ऊंचे लग रहे थे, मतलब वो फिजिकली लंबे नहीं हो गए थे एकदम से। He was respectfully, psychologically gained, he actually gained a height of respect and reverence psychologically into the minds of friends. Okay, fine. इसके बाद एक लाइन और आई थी, that was Vive la France. और Vive la France का मैंने अभी अभी आपको मीनिंग समझाया, long live France. तो that's the end of the story, जिस पर हमको लास्ट लाइन पूछी जा सकती है कि Vive la France क्यों लिखा, because he was so patriotic and filled with the emotion कि उसके लास्ट फ्रेंच लेसन को एक पैट्रियोटिक एंडिंग देकर he can sign off to the future. Now star questions की बारी कर देते हैं। स्टार क्वेश्चंस में सबसे पहला क्वेश्चन था, आपको ऑटोमेटिकली अपने आंसर्स मिल जाएंगे अगर आपने मेरा प्रीवियस पूरा लेसन ढंग से सुना है और मटेरियल जो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे लिंक में डाल रहा हूँ वो देखा है। तो ये क्वेश्चन अब आपके लिए कुछ भी नहीं है, I need not explain them if you have already gone through my entire lecture. उसके आंसर्स मैंने लेक्चर में दे दिए हैं। The first question, people in this story suddenly realize how precious their language is to them.
What shows you this? So you remember the first thing that I mentioned, changes in friends and changes in the school का एक कंबाइंड आंसर बन सकता है कि हमको कैसे पता लगता है people in the story suddenly realize how precious language is to them. तो विलेजर्स का पीछे बैठना, अनयूजुअल क्राउड का वहाँ पे इकट्ठा होना और उन सबको, अ, उस क्लास में बिठाकर एक ट्रिब्यूट देना, ये पीपल के लिए ठीक है। Friends is also a part of those people, तो फ्रेंड्स के अंदर एकदम से रिस्पेक्ट बढ़ जाना for the French language, for M Hamel, for mother tongue, ये सब सिंबल्स हैं कि they have today realized how important their language is to them, that they can not even speak it, how will they write it, use it in the future as a sign of their identity. So actually they are not losing their language, they are also losing their identity. That's the fear that they have struck in with, right? What is the second question? Will they make them sing in German, even the pigeons? Same answer. Will the terror, the domination of linguistic chauvinism can be extrapolated to that sarcasm level of making pigeons also sing in German? This can be the answer. पर इसको और सिंपल बनाने के लिए क्या मैं ऑलरेडी लेक्चर में बता चुका हूं, आप वहां से कॉपी कर सकते हैं that even the pigeons, this is a sarcasm in the name of pigeons, can they also be forced to sing in German, not only the humans? This is the question and this is the answer. When a people are enslaved, as long as they hold fast to their language, it is as if they have the key to their prison. जब लोग enslaved होते हैं तो उनके पास चाबी अगर हो अपनी मदर टंग की तो बस प्रिजन खुला है। तो this line is already explained in the lecture previously, जो मैंने इंपॉर्टेंट लाइंस बताई और उससे पहले मैंने स्टोरी लाइन बताई, उसमें भी आप चेक कर सकते हैं। एज इट इज हमने सारी चीजें जो डिस्कस करी एज इट इज आंसर हो रहे हैं। तो चलो चेक करते चलते हैं। Last question, what is linguistic chauvinism, जो कि हमने थीम में ही ले लिया था कि linguistic chauvinism is language domination. I hope उसके अंदर जो मैंने एक्स्ट्रा डिटेल समझाई थी लिंग्विस्टिक शाविनिज्म की, वो भी आप यहाँ पे एज इट इज यूज कर सकते हैं। And yes, it is definitely carrying pride in one's language bit too far. जब आप खुद पर ही नहीं दूसरों पर भी इम्पोज करने लग जाओ, दैट इज लिंग्विस्टिक शाविनिज्म। मुझे पंजाबी आती है, तुझे हिंदी आती है, पर तू भी पंजाबी बोल, this is linguistic chauvinism, right. चलो ये सब हमने पढ़ा तो आई थिंक लेक्चर आपका क्लियर हो गया होगा। We are done with the basics, the storyline, the star mark and the star questions. We are also done with this. ये मैं आपको ज़्यादा जूम करके नहीं दिखा पा रहा हूँ, पर आपको इमेज दिख जाएगी उस लिंक पर, जो लिंक मैंने आपको already beginning of the lecture में दिया था, tinyurl dot com P C twelfth English पर मिल जाएगी। You can also subscribe to our channel for more details. That's it. Stay updated. Signing off, your host Himanshu Parihar. Thank you.